सुना था तुम परम ज्यानी हो बुद्ध जान क्या अश्चरिय हुआ कि काटा तुम्हें भी चुपता है अब तो गली गली ये बात न उठेगी कि तुम तो कोई पहुचे हुए महात्मा हो ये काटे हमने बिछा ये है इस गाउ में तुम्हारा स्वागत नहीं अर दिन अनाज भिक्षा में मांग कर ले जाते हैं चलो चलो दूसरे गाउं का रास्ता लो मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि मुझे अपने गाउं में भिक्षा तन करने दे ठीक है भिक्षा चाहिए तो दे अपने रखती आहूती आप गाउं में प्रवेश कीजिए इन मुठी भर लोगों से कई अधिक लोग आपको भिक्षा देने के लिए आतुर है आप मुझे ना चूट नहीं तो मेरी चाहिए भी पड़ी आप दूशित हो जाएंगे क्यों दूशित हो जाऊंगा मैं तुम भी हम सभी के करे मनुष्य ही हो और एक मनुष्य का इस परश दूसरे मनुष्य को कैसे दूशित कर सकता है जोला पहने कोई सन्यसी नहीं होता अरे पाखंडी हो तुम पाखंडी परन्तु इस मनुष्य में भी हमारी तरह प्राण बसें इसे नीचा कह इसका तिरे सकार करना सबसे बड़ा पाखंड है यदि जानते नहीं हो तो मैं बता दूँ ये धर्म शास्त्र है पाखंड कैसे हुआ जिस मिट्टी से सारी मानवता का सरजन हुआ उसी से इसका भी हुआ मानव और मानव में भीद कर आप सरजन करता पर कीचड उचाल रहे हैं यदि हम आकाश में कीचड उचालेंगे तो आकाश तो उचा ही रहेगा परन्तु कीचड वापस हमारे उपर ही गिरेगा आकाश ने तो भीद नहीं किया वो हम सभी को एक पिता समान ढखे हुए है ये धर्ती धान उपश्ती है इसने हमारे साथ भीदवाव नहीं किया ये हवा हम सभी के लिए समान बहती है पानी हर प्यासे की त्रिष्णा को बुझाता है जब प्रकर्दी भीदवाव नहीं करती तो हम मनुष्य मनुष्य में भीदवाव क्यों करते हैं? यदि ऐसा है तो इससे संग में भीदवाव क्यों नहीं बनाते हैं? बहुत अच्छा सुझाव दिया आपने सुनीत क्या तुम बिक्षु बनना चाहोगे? मैं अच्छूत आप जैसे मात्मा का बिक्षु मैं इस योग के नहीं हूँ जो मनुष्य दूसरे मनुष्य की पीड़ा को देख व्यतित हो जाए उससे उत्तम कोई दूसरा नहीं है झाल झाल